बहुत बहुत स्वागत है दर्शकों। T twenty world cup semifinal में कल की शर्मनाक हार के बाद गोदी न्यूज चैनल का एक वीडियो खूब वायरल हो रहा है, जिसमें 11 ब्राह्मण खुद को ज्योतिषी बता रहे हैं। वहां पर शंखनाद करके, शंख बजाकर शुरू हुए इस प्रोग्राम में न्यूज एंकर कह रहा है कि शंखनाद की तरह ही team india की जीत होगी। न्यूज एंकर कहता है कि सितारे बड़े महत्वपूर्ण होते हैं, team india की जीत को लेकर सितारे क्या कह रहे हैं। फिर एक ज्योतिषी बताता है कि तारीख और स्थान के हिसाब से मैच की कुंडली मेष लग्न की बनती है। इसके बाद दूसरे ज्योतिषी ने टॉस के समय की कुंडली निकालकर बताया कि मकर लग्न को वाली कुंडली है। कोई पराक्रम का स्वामी चंद्रमा का जिक्र करता है तो कोई कह रहा है कि संघर्ष जबरदस्त होगा, लेकिन जीत तो team india की ही होगी। आप भी सुनिए, बड़ा मजेदार वीडियो है ये।
चलिए तो आगाज बहुत शानदार है और उम्मीद करते हैं किसी शंखनाद की तरह team india की भी जीत हो, लेकिन सितारे बड़े महत्वपूर्ण होते हैं। team india के सितारे अभी क्या कह रहे हैं सेमीफाइनल को लेकर?
हाँ देखिए, दस तारीख को साढ़े छह बजे एडिलेड में ऑस्ट्रेलिया में खेला जाएगा। इसमें कुंडली मेष लग्न की बनती है। कुंडली में शनि एकादश भाव के चंद्रमा को भी, चंद्रमा से एकादश भाव को भी देखते हैं और वहां गुरु बैठे हुए हैं, तो सिक्सटी फोर्टी के चांसेस हैं india का जीतने का।
जो टॉस के समय की जो कुंडली बन रही है वह मकर लग्न की कुंडली बन रही है और लग्न में ही शनि है, तो बिल्कुल यहाँ पर चमत्कारी वहां पर परिवर्तन होगा।
मतलब टॉस के समय की कुंडली भी आपने निकाली है, तो बड़ी स्पेसिफिक जानकारी है फिर तो।
टॉस के समय की भी कुंडली है और जब जब प्ले होगा, स्टार्ट होगा भारतवर्ष के समय के अनुसार डेढ़ बजे का, उस समय भी कुंभ लग्न की कुंडली आ जाती है।
हाँ हाँ,
लड़ाई तो बराबर की है, गणेश जी सिक्सटी फोर्टी कह रहे हैं, हम कह रहे हैं कि सेवेंटी थर्टी का खेलना हो जाए।
देखिए, ग्यारहवां भाव चोट दे देता है, रोग दे देता है, लेकिन धन की प्राप्ति, लाभ की प्राप्ति भी कराता है। तो दोनों घटनाएं देखने को मिलेंगी।
दोनों
संघर्ष बहुत जबरदस्त होगा, बट फाइनली भारत के पक्ष में ये मैच जाएगा।
पराक्रम भाव का स्वामी चंद्रमा लगन में उच्च का होने वाला है जब हमारा मैच होगा, तो उस टाइम पे स्थितियां पराक्रम भाव की बहुत मजबूत हो रही है और उच्च का चंद्रमा जब लगन में आएगा तो लगन को बहुत स्ट्रॉन्ग बल देता हुआ नजर आ रहा है।
तो पिछले दिनों सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण के समय डर के मारे मंदिरों के कपाट बंद करके बैठे ये लोग किस तरह से सितारों को पढ़कर मैच का भविष्य बता रहे हैं। कुछ वर्षों में न्यूज टीवी चैनलों ने इनका धंधा खूब बढ़ाया था, लेकिन कोरोना के दौरान इनका धंधा बुरी तरह से मार खाने लगा। अब एक बार फिर से यह कोशिश की गई, अगर team india ये मैच जीत जाती तो निश्चित ही इन लोगों की पांचों उंगलियां घी में होती और ये लोग जबरदस्त चांदी काट रहे होते। लेकिन जय शाह की मालकियत में चुने गए इन 11 लोगों ने इनके मंसूबों पर पानी फेर दिया। 10 विकेट से हार गए। खुद रोहित शर्मा 28 गेंद में सिर्फ 27 रन बना सके। राहुल और रोहित ने टी ट्वेंटी में भी बिना रन वाले मेडन ओवर खेले, जबकि ये आईपीसी के तहत अपराध है।
पत्रकार दिलीप मंडल लिखते हैं कि ईडब्ल्यूएस कोटा से आए राहुल रोहित टीम का भट्ठा बिठा रहे हैं। जल्दी आउट होना इनकी समस्या नहीं है, आउट तो कोई भी हो सकता है, लेकिन शुरुआती छह ओवर में ये टुक टुक करके रन रेट को खराब करते हैं। अपना रन बन जाए इस चक्कर में स्लो खेलते हैं, मिडल ऑर्डर पर प्रेशर आ जाता है। इस बार सूर्या और कोहली के कारण टीम सेमीफाइनल तक पहुंच गई। वो आगे लिखते हैं कि सिर्फ सात, सिर्फ जी हाँ, सिर्फ सात मैच खराब खेलने पर विनोद कांबली जिंदगी भर के लिए टीम से निकाल दिए गए थे, जबकि उनकी परफॉर्मेंस सचिन तेंदुलकर से बहुत आगे की थी। राहुल और रोहित को कोई धक्के मारकर बाहर क्यों नहीं निकालता? ईडब्ल्यूएस कोटा से आए हैं पर इतनी खराब परफॉर्मेंस। अगर आपको लगता है कि खिलाड़ियों के चयन और उनको बढ़ावा देने के मामले में जातिवाद नहीं है तो फिर आपको एक बार फिर सोचना पड़ेगा। वह भी सेमीफाइनल ही तो था। वंदना कटारिया ओलंपिक में टॉप स्कोरर बनी हुई थी। टोक्यो याद कीजिए, भारत अर्जेंटीना से हार गया। वंदना कटारिया के घर के बाहर याद है ना कैसा उत्पात हुआ था, तीन लोग गिरफ्तार हुए थे। अच्छा है कि रोहित शर्मा के मामले में ऐसा कुछ नहीं हुआ, हम लोग समझदार हैं। मोदी जी भले ही अंग्रेजी औपनिवेशिक चिन्हों को खत्म करने में लगे हों, लेकिन अंग्रेजों का खेल भारत में इतना लोकप्रिय है कि 11 खिलाड़ी हार जाएं तो लोग कहते हैं कि भारत हार गया। कई तो डिप्रेशन में चले जाते हैं। जबकि क्रिकेट में जब से सट्टे की एंट्री हुई है तब से देश के लिए खेलने, गरिमा आदि का कोई भाव ही नहीं होता, बल्कि खुद को मिल रहे भाव पर ज्यादा फोकस होता है। ऐसे में क्रिकेट की हार जीत को देश की नहीं बल्कि दो सट्टेबाजों की हार जीत के रूप में देखना चाहिए। और ये इसीलिए ज्योतिषियों ने भी इस कारोबार में अपना हाथ आजमा लिया। दिलीप मंडल लिखते हैं कि ज्योतिष जो कारोबार है ये सवर्णों का मनरेगा है, जो पढ़ लिख नहीं पाते वो ये काम कर लेते हैं। और इन्हीं के कारपोरेट हाथों में मीडिया है जो खेल को महिमा मंडित करते हुए दिखाता है, जबकि राष्ट्रीय खेल हॉकी को इस तरह कभी प्रोजेक्ट नहीं किया जाता, क्योंकि हॉकी की बात होगी तो ध्यानचंद का भी जिक्र होगा। भारतीय उपमहाद्वीप पाकिस्तान, अफगानिस्तान, बांग्लादेश और श्रीलंका में क्रिकेट लोकप्रिय है, लेकिन चीन एक ऐसा देश है जहां क्रिकेट से ज्यादा वैश्विक खेलों को महत्व दिया जाता है। यह देश न तो क्रिकेट खेलता है और न ही यहाँ के लोग इस खेल को पसंद करते हैं। कुछ ऐसा ही हाल जापान, रूस, अमेरिका, क्यूबा और ब्राजील का भी है, जहां क्रिकेट मशहूर नहीं है। इन देशों में न लोग क्रिकेट खेलते हैं और न ही देखते हैं। बहरहाल क्रिकेट के जुनून से भारतीय युवा आखिर कब तक ग्रसित रहेगा, यह आने वाला वक्त ही बताएगा। अगर आपको हमारी बात पसंद आ रही तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दूर-दूर तक पहुंचाने के लिए इसे फॉरवर्ड जरूर करें, शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।